प्राइमरी डेटा को कलेक्ट करने का एक इंपॉर्टेंट टूल है questionnaire. Questionnaire क्या होता है? लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस होता है, यानी कि ए फोर शीट होता है, उस पर list of number of questions printed होते हैं और उस क्वेश्चंस को हम क्या करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट रिस्पॉन्डेंट्स को सेंड करते हैं और उनसे हम डेटा कलेक्ट करते हैं। क्लियर? रिस्पॉन्डेंट खुद अपने हाथों से क्वेश्चनर्स के आंसर को फिल करता है और आपको सबमिट करता है, रिसर्चर को सबमिट करता है। तो रिसर्चर जब भी कोई क्वेश्चनर बनाता है तो उसको कुछ चीज़ें हैं जो कि ध्यान में रखनी चाहिए जिससे कि क्वेश्चनर एक अच्छा क्वेश्चनर डेवलप हो। तो essentials of a good questionnaire, तो सबसे इंपॉर्टेंट है that is positively and negatively worded question. आपने बहुत बार आपने क्वेश्चनर कहीं पे कहीं ना कहीं फीडबैक फिल किया होगा, तो आप जैसे कोई जोमेटो से आपने कुछ फूड ऑर्डर किया तो वहाँ पे वो रेटिंग देनी है, तो वहाँ पे क्या होता है कि क्या आपको हमारा खाना पसंद आया, दूसरा क्या आपको हमारी सर्विस पसंद आई, क्या हमारे एम्प्लॉय का बिहेवियर पसंद आया। तो ये सब क्या है, पॉजिटिवली क्वेश्चन है। सब में क्या होगा, जो रिस्पॉन्डेंट होगा ना ऑटोमेटिक सब में फाइव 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 रेटिंग देते चला जाएगा। लेकिन आपको ऐसा नहीं करना, बीच में आपको नेगेटिव क्वेश्चंस भी आपको इंक्लूड करने हैं। तो instead of phrasing all questions positively it is advisable to include some negative worded questions also, जिससे कि जो टेंडेंसी होती है रिस्पॉन्डेंट की कि वो आंख बंद करके सभी पे पाँच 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 देने चलता जाता है, वो ना हो। क्लियर? तो पॉजिटिवली और निगेटिवली वर्डेड क्वेश्चंस दोनों को ही इंक्लूड करना चाहिए। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज है that is avoid double barrelled question, यानी कि एक ही क्वेश्चन में दो क्वेश्चन मत पूछिए। ऐसा क्वेश्चन आपको अवॉइड करना चाहिए कि जिसमें एक ही क्वेश्चन में दो क्वेश्चन हो रहा हो। जैसे do you think there is a good market for the product and that it will sell well, ठीक है, हो गया, दो क्वेश्चन हो गया। हो सकता है पहले वाले पार्ट के लिए जो कस्टमर रिस्पॉन्डेंट है वो यस में आंसर दे रहा हो, दूसरे पार्ट के लिए जो है नो में आंसर दे रहा हो। तो यहाँ पे क्या हो गया कि यहाँ पे जो है डबल बैरल्ड हो गया, तो दोनों के आंसर उसके अपोजिट हो सकते हैं। तो इसलिए जो है अवॉइड करना चाहिए। और बल्कि इसको आप क्या करें, इसको दोनों क्वेश्चन को अलग-अलग पूछ लें। Do you think there is a good market for the product, और दूसरा do you think the product will sell well. तो यहाँ पे जो है आपको दोनों क्वेश्चन को अलग-अलग कर दीजिए। डबल बैरल्ड, एक ही क्वेश्चन में दो क्वेश्चन ना हो, अगर दो क्वेश्चन है तो उसको आप अलग-अलग कर दें। दूसरा जो तीसरा इंपॉर्टेंट है, इसेंशियल है, जो कि एक अच्छे क्वेश्चन में होना चाहिए, दैट इज एम्बिगुअस क्वेश्चंस नहीं होने चाहिए। Questions that can be interpreted different by different respondent should be avoided. यानी कि एक क्वेश्चन है, अब आपने उसको कुछ और समझ के क्वेश्चन को फ्रेम किया, सामने वाला कुछ और समझ के रिस्पॉन्स कर रहा है, तो ऐसा क्वेश्चन नहीं होना चाहिए कि अलग-अलग रिस्पॉन्डेंट उस क्वेश्चन को अलग-अलग नजरिए से देख रहा है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। जैसे कि to what extent would you say you are happy, अब यहाँ पे क्या है, अब हैप्पी है तो एक रिस्पॉन्डेंट सोच रहा है कि मैं घर पे हैप्पी हूँ, उसका पूछा जा रहा है। दूसरा रिस्पॉन्डेंट सोच रहा है कि ये मैं वर्किंग में काम कर रहा हूँ, यानी कि कहीं पे ऑफिस में काम कर रहा हूँ, तो वहाँ के हैप्पीनेस के बारे में बात कर रहा है। तीसरा पूछ रहा है कि हो सकता है दोस्तों के साथ पूछ रहा है या पर्सनल लाइफ में पूछ रहा है। तो ये अलग-अलग रिस्पॉन्डेंट होता है, अलग-अलग तरीके से इसका आंसर सोचा जा सकता है। तो इसलिए एम्बिगुअस क्वेश्चंस को आपको नहीं पूछना है। बल्कि आपके यहाँ पे पूछा जा सकता था कि to what extent would you say you are happy at work, तो इस तरीके से जो है आप कॉन्फिडेंट होते हैं, हाँ वर्क पे है, और सभी जो रिस्पॉन्डेंट होते हैं वो वर्क से रिलेटेड ही हैप्पीनेस को रेट करते हैं। नेक्स्ट है that is jargons are to be avoided. Jargons मतलब कि स्पेशल और टेक्निकल वर्ड्स, जैसे कि as soon as possible, laugh out loud, बी टी डब्ल्यू यानी बाय the way. तो इस टाइप के जो टेक्निकल वर्ड है ना, इनको यूज़ ना करिए, बल्कि आप इसको पूरा लिख दीजिए। जार्गन्स या टेक्निकल वर्ड को यूज़ ना करिए, क्योंकि रिस्पॉन्डेंट हो सकता है कि रिस्पॉन्डेंट को उन जार्गन्स या उन टेक्निकल वर्ड्स के बारे में ना पता हो, तो इसको आपको अवॉइड करना चाहिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है essential, that is avoid leading question, यानी कि आपको इस तरीके के क्वेश्चन नहीं पूछने चाहिए जो रिस्पॉन्डेंट को आंसर देने के लिए लीड कर रहा हो। जैसे the wording of the question should not lead the respondent to feel committed to respond in certain way, यानी कि आप एग्जाम्पल के तौर पर पूछ लिया आपने कि how often do you go to church, आप सामने वाला कभी चर्च जाता ही ना हो या उसको चर्च जाना पसंद ही ना हो, लेकिन आपने क्वेश्चन इस तरीके से पूछा तो उसको वन टू थ्री यानी कि उसको लगेगा लाओ एक बार लिख दे, दो बार लिख ही देते हैं। तो इस तरीके के लीडिंग क्वेश्चंस आपको नहीं पूछने चाहिए, लीडिंग क्वेश्चंस को अवॉइड करना चाहिए। क्लियर? तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होगी पहले कि आपको पॉजिटिव निगेटिव वर्ड क्वेश्चन को यूज़ करने चाहिए, डबल बैरेट क्वेश्चन को अवॉइड करना चाहिए, एम्बिक्यूअस क्वेश्चन को नहीं यूज़ करना चाहिए, जार्गन्स को भी अवॉइड करना चाहिए और लीडिंग क्वेश्चंस भी आपको नहीं पूछने चाहिए। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो कि आपको ध्यान में रखनी चाहिए, रिसर्चर को ध्यान में रखना चाहिए एक अच्छे क्वेश्चनर में, कि लिमिटेड नंबर ऑफ क्वेश्चन हो, यानी कि क्वेश्चनर आपका इतना बड़ा ना हो कि रिस्पॉन्डेंट भरते भरते बोर हो जाए। लिमिटेड नंबर ऑफ क्वेश्चंस होने चाहिए और रेलेवेंट क्वेश्चन होने चाहिए, यानी कि जो आपका प्रॉब्लम है, जो आपका रिसर्च ऑब्जेक्टिव है, उसके अकॉर्डिंग जो है रिलेटेड क्वेश्चंस होने चाहिए। Question should be in proper order, proper order में ही होना चाहिए क्वेश्चंस, यानी कि पहले आप जनरल चीज़ें पूछ रहे हैं, फिर उससे जो है रिसर्च से रिलेटेड आपके क्वेश्चंस आने लगते हैं। नो पर्सनल क्वेश्चन, कोई भी पर्सनल क्वेश्चन आपको नहीं पूछना चाहिए, जैसे कि आपकी इनकम कितनी है या फिर और समथिंग एल्स, यानी पर्सनल क्वेश्चन आपको नहीं पूछना चाहिए। अवॉइड कैलकुलेशन, यानी कि इस टाइप के क्वेश्चंस आपको नहीं पूछने चाहिए जिसमें कैलकुलेशन करने की जरूरत पड़े, यानी कि जो गुणा भाग वहां पे करना पड़ रहा है, ऐसे क्वेश्चंस वहां पे आपको नहीं पूछने चाहिए। और and next is important instruction should be given, यानी कि क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस जो है वो दिए जाने चाहिए कि किस तरीके से क्वेश्चन को या फिर किस तरीके से ऑप्शंस को सेलेक्ट करना है, वहाँ पे इंस्ट्रक्शन जो है प्रॉपर इंस्ट्रक्शंस दिए जाने चाहिए। तो ये एक अच्छे क्वेश्चनर में होने चाहिए, ये इसेंशियल्स हैं जो कि एक गुड क्वेश्चनर में होता है। Wish you all the best, keep watching.